प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब अब और नेवर मिस अनादर अपडेट असलाम अलेकूम वलकम टो मैंचियोनल टेखनीक अलेव मैं चली शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपके स्मार्टफोन में क्यामरा अप्लिकेशन को ओपन करने के बाद अगर आपको unfortunately camera has stopped का error देखने को मिलता है तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को इस problem को fix करने का तरीका दिखाने वाला हूँ तो सबसे पहले आपको अपने mobile की settings को open करना है और नीचे के तरफ स्वाइब करने के बाद आपको apps वाले option पर टैप करना है अब यहाँ नीचे के तरफ आपको force stop वाले option में के लिए करना है और नीचे की तरफ से ok कर देना है और इसके बाद नीचे के तरफ clear data वाले option पर टैप करेंगे तो आपको first room में clear all data का option मिल जाएगा इस पर click करने के बाद आपको नीचे के तरफ से ok कर देना है और जैसा ही आप वोखे वाले option भी तिली करेंगे तो आपके camera application की सारी problem fix हो जाएगी और इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाने के लिए camera application को open कर लेता हूँ application को open करने के बाद आपको सारी permissions को allow करना है और अपने camera application को setup कर लेना है और यहां पर मैं आपको एक photo capture करके भी दिखा देता हूँ तो इसी तरह आप भी अपने mobile में camera application की इस वाले problem को easily fix कर सकते हैं